Hey everyone, good evening. Can you all hear me? Welcome to One Stop NEET. This is your Shruti ma'am. क्या आप सबको मेरी आवाज़ आ रही है? Can you all hear me? <clears throat> हाँ भाई, बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर शुरू कर रहे हैं आज, तो एक बार फटाफट से बता दो तो सबको आवाज़ आ रही है क्या? अच्छा, तो 10th का परसेंटेज सब पूछ रहे हो, है ना? चलो इसमें एक क्वेश्चन मैं भी पूछ लेती हूँ कि किस किस को 10th का लगता है कि 10th या 12th का परसेंटेज बहुत इंपॉर्टेंट है आपके आगे के करियर में, क्या लगता है? Sajid, Pujita, Purushottam, hello everyone, hi Tanuja, hello Neera, hi Cheeku, hello Archana. Cheeku तबीयत ऐसे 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 होती रहती है। तो एक बार मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, आपको क्या लगता है कि आपका जो भी है ना परसेंटेज है क्लास 10th में या जो भी है 12th में या होने वाला है 12th का एग्जाम इस बार देने वाले हो और आपको एक कुछ परसेंटेज आएगा, क्या उसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है आपके आगे के करियर में? नहीं है, है ना? तो मेरे हिसाब से एक बार आप 10th कर लेते हो ना, उसके बाद आपको फोकस करना चाहिए कि आप आगे जो भी करियर चूज़ कर रहे हो, हो सकता है वो डॉक्टर बनने का है, हो सकता है वो साइंस में कुछ और करने का है, हो सकता है वो पीएचडी करने का है, कुछ रिसर्च करने का है, है ना? उसके हिसाब से आपको पढ़ाई करनी चाहिए। तो 11th में आने के बाद आपका डेडिकेशन आपका जो करियर में आप काम करने वाले हो उसके हिसाब से होनी चाहिए, समझ रहे हो? तो आज करने वाले हैं animal kingdom, और animal kingdom में <clears throat> याद रखो एक चीज़, 3 क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, है ना? तो animal kingdom में 3 क्वेश्चन अगर आएगा नीट के एग्जाम में, तो पहली चीज़ आपको पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है। अब इस हिसाब से ना animal kingdom को 3 पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। पहला पार्ट है जहाँ हम basis of classification पढ़ते हैं, यानी कि किस बेसिस पर हम एनिमल्स को डिवाइड करेंगे। फिर दूसरा है जहां हम सारे नॉन कॉर्डेट्स वाले फाइलम पढ़ते हैं, ठीक है। और तीसरा टॉपिक है कॉर्डेटा, ठीक। यहीं से ये 3 क्वेश्चन आएंगे। तो एक basis of classification से, दूसरा नॉन कॉर्डेटा से और तीसरा कॉर्डेटा से। इस तरीके से आपको जो है तीनों टॉपिक्स को अच्छे से कवर करना है। अब अगर आप neet 2023 और 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो एक बार ज़रा फटाफट से सारे बच्चे चैट में लिखेंगे कौन सी बुक पढ़ रहे हो बायो के लिए, कौन सी बुक पढ़ रहे हो बायो के लिए, बताओ ज़रा।
बोलो एक बार। Hi Mohit, Sajid, Tanuja, Monika, Riya, Purushottam, start smart. Bio के लिए कौन सी बुक पढ़ रहे हो? क्या मतलब है ncert फर्स्ट साजिद, उसके आगे और कुछ भी पढ़ रहे हो? थ्योरी कहाँ से पढ़ रहे हो ये पूछ रही हूँ मैं, है ना, प्रैक्टिस कहाँ से कर रहे हो वो नहीं। तो भाई एक बात याद रखना, अगर आप आदत नहीं डाल रहे हैं ncert पढ़ने की और आप ncert समझ नहीं रहे हैं और चीकू के जैसे आकाश का मॉड्यूल पढ़ के इतनी बड़ी गलती कर रहे हैं, तो उससे एग्ज़ाम नहीं क्लियर होगा। आप कोई भी बुक पढ़ लीजिए, आप कोई भी मॉड्यूल पढ़ लीजिए, कोई काम नहीं आएगा। आपको ncert समझनी है, ये याद रखना। आप 10 बार ncert पढ़ लोगे लेकिन समझ में नहीं आएगी ना, तो नहीं एग्जाम क्लियर होगा। आप एलन, आकाश, XYZ किसी भी इंस्टीट्यूट का मॉड्यूल उठा के पढ़ोगे, एग्जाम नहीं क्लियर होगा। एग्जाम क्लियर होगा ncert से पढ़कर। ये इस बार के पेपर ने प्रूव कर दिया है कि क्वेश्चन घुमा घुमा के आए लेकिन आए सारे ncert से, और बच्चों ने गलती करी क्योंकि कोई ncert को इंपॉर्टेंस ही नहीं देता है। तो आपको ncert ओनली पढ़नी है। और इस टाइम का जो टॉपर होने वाला है ना, 2023 का बच्चा है ना जो टॉप करने वाला है, या 2024 का बच्चा जो टॉप करने वाला है अपने साल एग्जाम में, उसने पहले से ये शुरू कर दिया और उसने ये समझ लिया है कि मेरे को पढ़नी सिर्फ और सिर्फ ncert, टाइम वेस्ट नहीं करना इधर उधर पढ़कर। ये बात याद रखना है ना। अब अगर आप मेरे साथ पढ़ना चाहते हो, पूरी biology फिजिक्स केमिस्ट्री हमारे साथ पढ़ना चाहते हो, तो आप शौर्य बैच ज्वाइन कर सकते हो 2023 के लिए, जहाँ पर आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी जूम पर, बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे, है ना, ऑलमोस्ट 10,000 क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे और ये सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। फोकस करना है थ्योरी क्लियर करने में, कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग करने में फिजिक्स केमिस्ट्री में, है ना, वो ज़रूरी है। फिर पर्सनल मेंटरशिप मिलेगी, तो आप जिस भी टीचर से पढ़ रहे हो वो अवेलेबल होगा, आपको कभी भी डाउट आ रहा है, कोई भी डाउट आ रहा है, मोटिवेटेड नहीं फील कर रहे हो, है ना, इन जनरल भी कोई डाउट है तो क्लियर करेगा आपका, तो पर्सनल मेंटरशिप भी मिलेगी। आप हमारे साथ पढ़ना चाहते हो, यहाँ पर व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, आप इस नंबर पर मैसेज करके इनरोल कर सकते हो शौर्य बैच में, ठीक है। अभी आओ जाओ ज़रा, बात कर रहे थे हम तीन चीज़ों की, है ना। तो हमने बोला कि पहला हमें पढ़ना है basis of classification. अब आज के क्लास में हम यही कवर करेंगे कि किस बेसिस पर हमने एनिमल्स को क्लासिफाई किया है, ठीक। तो सबसे पहली चीज़ अब आपको यहाँ पर याद करनी होगी कि अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं जिसमें हम एनिमल्स की ग्रुपिंग कर सकते हैं, जैसे कि वो किस जगह पर रहता है, habitat क्या है, किस तरीके से रहना पसंद करता है, क्या वो ग्रुप्स में, कॉलोनीज में रहना पसंद करता है, क्या वो इंडिविजुअल अकेले रहना पसंद करता है। फिर उसका सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन कैसा है बॉडी में, क्या वो सेल का बना हुआ है, क्या वो टिश्यू का बना हुआ है, टिश्यू के ऊपर कोई और ऑर्गन आ गया है, है ना, टिश्यू सिस्टम है, ऑर्गन सिस्टम है या क्या है।
फिर हम बोलते हैं कि भाई symmetry कैसी है बॉडी की। तो जैसे symmetry की बात करूं, अगर ऐसे हम हैं, है ना, तो हम अपनी बॉडी को किस प्लेन से सेंट्रल एक्सिस से डिवाइड करेंगे। ये सेंट्रल एक्सिस है, तो अब मैं किस प्लेन से डिवाइड करूं? क्या मैं ऐसे सेंट्रल एक्सिस से डिवाइड करूंगी तो मुझे दो इक्वल हाफ मिलेंगे, क्या मैं ऐसे में डिवाइड करूंगी तो दो मिलेंगे, या मैं ऐसे डिवाइड करूंगी तो मेरे को दो इक्वल या सिमिलर हाफ्स मिल जाएंगे, है ना। तो इस बेसिस पर हम एनिमल की बॉडी की symmetry देखते हैं, इसके बेसिस पर भी हम क्लासीफाई करते हैं। फिर हम बात करते हैं germ layer की, बॉडी प्लान की, फिर बात करते हैं coelom की। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बेसिस पर हमने क्लासिफिकेशन किया है, जिसमें पहला जो हमें पढ़ना है वो है हैबिट और habitat. अब ध्यान से सुनना कि हैबिट और habitat का मतलब क्या है, है ना। तो सबसे पहले बात करेंगे हैबिट की। अब आपको बहुत सारे एनिमल्स ऐसे मिलेंगे ना जो अकेले रहना पसंद करते हैं। तो हम बोलते हैं कि बहुत सारे एनिमल्स सॉलिटरी होते हैं। सॉलिटरी मतलब अकेले रहना पसंद करते हैं। और वहीं पर बहुत सारे एनिमल्स ऐसे होते हैं जो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, कॉलोनीज में रहना पसंद करते हैं, है ना। तो हैबिट जो है किसी एनिमल की, वो सॉलिटरी अकेले रहना हो सकता है, और नहीं तो कॉलोनियल ग्रुप में रहना हो सकता है। अब मान लो ग्रुप में दो एनिमल्स रह रहे हैं, आंसर देना जरा, क्या जरूरी है कि जो एनिमल्स ग्रुप में रह रहे हैं वो एक दूसरे को फायदा ही पहुंचाएंगे? हाँ, जरूरी है कि एक दूसरे की हेल्प करें ही। बोलो क्या लगता है? सारे कोई जरूरी है एक दूसरे की ग्रुप करें, एक दूसरे की हेल्प करें एक ग्रुप में रह रहे हैं तो? नहीं जरूरी है, है ना। तो हम बोलते हैं कि जो एनिमल्स ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, हो सकता है कि वो एक दूसरे की हेल्प करें। अगर वो एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं तो वो सोशल एनिमल हैं। जैसे हम बोलते हैं ह्यूमंस are social animals, हम एक ग्रुप में एक साथ रहते हैं तो एक दूसरे की हेल्प करना हमें अच्छा लगता है, है ना। यहाँ पर जो ग्रुप में है they help each other, ठीक है। और दूसरा है जहां पर वो हेल्प नहीं करना चाहते, ऐसे ग्रुप में रहने वाले एनिमल्स को हम ग्रेगेरियस बोलते हैं। तो यहां पर जो है they do not help each other. भाई एक जगह रह रहे हैं लेकिन तुम अपना काम देखो और मैं अपना काम देखूंगा, ऐसा वाला एटीट्यूड है, ठीक। तो ये तो बात हो गई हैबिट की। और मैं एक बात अभी बता देती हूँ आपको, अगर आप मेरे साथ पढ़ाई कर रहे हो तो मैं स्क्रीनशॉट लेने में बिलीव नहीं करती, क्योंकि स्क्रीनशॉट लेकर किसी का भला नहीं होता है, है ना। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको मेरे साथ नोट्स बनाना चाहिए। कितने बच्चे हैं जो नोटबुक लेकर बैठे और मेरे साथ लिख रहे हैं, एक बार बता दो जरा चैट में।
फटाफट बता दो, फिर habitat की बात करते हैं। हाय वैभव, गुड इवनिंग, कैसे हो? तो अब जो habitat में रहते हैं, है ना, हो सकता है कि उनको पानी में रहना पसंद हो, वो एक्वेटिक है, और हो सकता है कि उनको लैंड पर रहना पसंद हो, वो टेरेस्ट्रियल है। ठीक है, तो बोलते हैं दो जो है ये लैंड हो गया है ना, दो मेजर हैबिटेट्स हैं जहां पर आपको एनिमल्स मिलेंगे। अब जो एक्वेटिक हैं वो फ्रेश वाटर में भी रह सकते हैं, है ना, और खारे पानी में भी रह सकते हैं, मराइन एनवायरनमेंट में भी, मराइन वाटर में भी रह सकते हैं, है ना। अब जो टेरेस्ट्रियल है वो कहाँ कहाँ मिल सकते हैं भाई? अब जो टेरेस्ट्रियल है वो एक हमने बोला लैंड पर रह रहे हैं। फिर सुनो, और टेरेस्ट्रियल भी होते हैं ऐसे जो पेड़ पर रहना पसंद करते हैं, जिनको हम बोलते हैं आर्बोरियल। तो कहीं आप आर्बोरियल नाम सुन लो तो ऐसा नहीं सोचना कि कहीं सुना ही नहीं मैंने, ये क्या है, है ना। आर्बोरियल का मतलब है वो एनिमल जो पेड़ पर रहना, ज़्यादा टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं। और तीसरा ऐसा है जो कि काफ़ी टाइम तक हवा में उड़ते रहते हैं, एरियल एनिमल्स भी होंगे। तो अब जब हम एनिमल्स की बात कर रहे हैं तो आपको एनिमल्स लैंड पर पे रहते हुए दिख रहे हैं, है ना, जो एक तो लैंड पर चल रहे हैं, ठीक है, दूसरे हैं जो कि ट्रीज पर रहना पसंद कर रहे हैं, ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं ट्रीज पर, और तीसरे हैं जो उड़ना पसंद करते हैं, एरियल हैं। अब अगर हम इवन एक्वेटिक सिस्टम की बात करें, है ना, तो एक्वेटिक में भी कहानी इतनी सिंपल है नहीं। मान लो मैं एक वाटर बॉडी बना रही हूँ ऐसे, है ना। अब इसमें भी आपको कुछ एनिमल्स ऐसे मिलेंगे जो पानी में बिल्कुल ऊपर ऊपर रहना पसंद करते हैं, ठीक है, यहाँ सरफेस पर वो नीचे नहीं जाते, चाहे पानी जितना भी गहरा हो वो नीचे जाना पसंद नहीं करते और नीचे नहीं जाते। तो यहाँ पर जो पानी आपको दिख रहा है इसको मैं बोलूँगी ये सरफेस वाटर है, है ना, ये सरफेस पर जो मिल रहा है वो है। फिर दूसरा सुनो, यहाँ बीच में एक चौड़ा सा जोन है, ठीक है। कुछ एनिमल्स ना ऊपर रहना पसंद करते हैं ना नीचे रहना पसंद करते, इस बीच के पानी के लेयर में रहना पसंद करते हैं। इसको मैं बोलूँगी कॉलम। और फिर कुछ ऐसे हैं जो बिल्कुल बॉटम में रहना पसंद करते हैं पानी में, वो ऊपर नहीं आते कभी। तो ये पानी का पार्ट जो है इसको बोलूँगी बॉटम। तो मैंने क्या किया, एक पानी को, पानी वाले बॉडी को, वाटर बॉडी को डिवाइड कर दिया तीन पार्ट में, एक ऊपर सरफेस, फिर बीच में कॉलम और नीचे बॉटम। अब आपको कुछ ऐसे मिलेंगे जो सरफेस पर रह रहे हैं, जो सरफेस पर रहते हैं उनको बोलते हैं न्यूस्टन्स। जो ये कॉलम में ये नेक है एक तरीके से, बीच का पार्ट है, इनको बोलते हैं नेक्टन्स।
और जो बिल्कुल नीचे रहते हैं इनको बोलते हैं बेंथोस, है ना। तो आपको क्या फिशेस के बारे में पता है? आप क्या कोई फिश का एग्जाम्पल बता सकते हो जो सरफेस पर रहती हो, जो कॉलम वाले रीजन में रहती हो और जो बॉटम वाले रीजन में होती हो? कितने बच्चे मेरे को एग्जाम्पल बता सकते हैं भाई इसका? क्या आपने काटला फिश सुनी है? काटला किस किस ने सुनी है भाई? किस किस ने काटला फिश सुनी है? काटला रहती है ऊपर ऊपर, ठीक है, काटला फिश रहती है ऊपर ऊपर, ठीक। फिर बीच वाले रीजन नेक्टन्स में क्या आपने लेबियो रोहिता सुनी है? नहीं सुनी है तो आगे सुनोगे, है ना। ये बीच वाले रीजन में रहना पसंद करती है। और तीसरी सिरहीना फिश, ये बॉटम में रहना पसंद करती है, है ना। तो अब एक्वेटिक को भी हमने डिवाइड किया, जैसे हमने लैंड टेरेस्ट्रियल को डिवाइड किया कि या तो नीचे लैंड में, या तो उसके ऊपर पेड़ है वहां पर, या तो बिल्कुल ऊपर हवा में उड़ रहे हैं। वैसे हमने एक्वेटिक को भी तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया। क्या सबको ये बात समझ आई? एक बार बताना जरा, समझ आई सबको ये बात? हैबिट habitat समझ आया? बोलो एक बार बता दो फटाफट से सबको, हैबिट habitat समझ आया? अगर ये समझ आ गया तो बात करेंगे सेकंड क्लासिफिकेशन के बेसिस का, जिसका नाम है level of organisation, जिसको शॉर्ट में बोलते हैं लू, है ना। <clears throat> अब सुनो ध्यान से, तो जो level of organisation है, web of recorded content यहीं मिल जाएगा यूट्यूब चैनल पर, है ना, यहीं पर मिल जाएगा आपको। अब level of organisation में मैं बोलूँगी कि जो एनिमल्स हैं वो अलग अलग लेवल पर बैठे हो सकते हैं। हो सकता है कि वो अभी सेल के बने हुए हों, सिर्फ वो सेल्यूलर लेवल पर हों, तो पहला लेवल है सेल्यूलर। हो सकता है कि सेल जुड़ जुड़ कर एक ग्रुप बन जाए और वो टिश्यू लेवल पर आ जाए, तो कुछ एनिमल्स टिश्यू लेवल पर मिलेंगे। फिर तीसरा हो सकता है कि एक टिश्यू से ऑर्गन का फॉर्मेशन हो जाए, तो ऑर्गन्स आपको मिलने लग जाएंगे कुछ एनिमल्स में। फिर कुछ में आपको ऑर्गन का बना हुआ सिस्टम मिलेगा, तो ऑर्गन सिस्टम लेवल पर हम आ जाएंगे, है ना। तो इस तरीके से मैंने level of organisation को चार पार्ट में डिवाइड किया, cellular, tissue, organ, organ system. बनाकर दिखा देती हूँ। मान लो सेल्यूलर में ऐसा केस है, है ना, यूनिसेल्यूलर है कोई। अब इसका ग्रुप बना और टाइटली पैक्ड हो गया एक जगह पर ऐसे, है ना। तो ये हो गया टिश्यू लेवल। अब सोचो हमारे अंदर ऐसा टिश्यू है, है ना, और वो एक ऑर्गन बना दे रहा है, तो बोलो ह्यूमंस में ये कौन सा ऑर्गन है? ये जो मैंने ऑर्गन बनाया, मोहित, अल्फैज, वैभव, तनुजा, शैलेश, ये कौन सा ऑर्गन है? हाँ बोलो, क्या ये किडनी है? अब सोचो कि ये हमारे में एक सिस्टम का पार्ट है, ऐसा ऐसा, ये क्या बन गया? ये क्या है? ये एक्सक्रीटरी सिस्टम है, है या नहीं है? हाँ, तो अब आपको हर लेवल पर कुछ कुछ जो है ग्रुप्स मिलेंगे animal kingdom में, है ना। जैसे कि मैं बोलूं कि एक फाइलम आगे जो हमें पढ़ना है वो सेल्यूलर लेवल पर बैठता है, ठीक, और वो है पोरीफेरा। तो जो पोरीफेरा फाइलम पहला हमें पढ़ना है वो सेल्यूलर लेवल पर बैठता है। फिर उसके बाद के दो फाइलम है ना, सीलेंटरेटा और टीनोफोरा, आपको टिश्यू लेवल पर मिलेंगे, है ना, टिश्यू लेवल पर मिलेंगे। फिर उसके नीचे आओ और ऑर्गन लेवल पर आओ तो प्लैटीहेलमिंथ आपको ऑर्गन सिस्टम लेवल पर मिलेंगे। और इसके बाद एस्केलमिंथ से लेकर कॉर्डेटा तक, है ना, एस्केलमिंथ से लेकर कॉर्डेटा तक सब कुछ ऑर्गन सिस्टम लेवल पर मिलेगा। क्या इतनी बात सबको समझ आई? एक बार बताना जरा फिर से, मैं फिर से रिपीट करूंगी। level of organisation में हमने बोला अलग अलग लेवल पर आपको अलग अलग ग्रुप्स मिलेंगे। जैसे पोरीफेरा ग्रुप है वो सेल्यूलर है, सीलेंटेरेटा या टीनोफोरा है वो टिश्यू लेवल है, प्लैटीहेलमिंथ ऑर्गन्स मिलेंगे, और फिर एस्कहेलमिंथ से लेकर कॉर्डेटा तक बहुत सारे फाइलम्स हैं जो ऑर्गन सिस्टम लेवल पर होते हैं। अब एक क्वेश्चन नीट में पूछा था, क्वेश्चन ये था कि किस जगह पर, है ना, किस level of organisation में मिनिमम डिवीजन ऑफ लेबर होगा, सेल के अंदर की बात हो रही है, तो किस लेवल पर, इनमें से किस level of organisation में सेल के पास मिनिमम डिवीजन ऑफ लेबर होगा, यानी कि हर सेल सारा काम कर रहा होगा, कोई स्पेसिफिक फंक्शन नहीं असाइन हो रहा है सेल को। बताओ किस लेवल पर, सेल्यूलर लेवल पर या ऑर्गन सिस्टम लेवल पर? बोलो।
वैभव डिस्क्रिप्शन में लिखा है, आपको कोई भी हेल्प चाहिए, आपको जो है टेस्ट चाहिए, रिकॉर्डेड कंटेंट चाहिए, क्लासेस ज्वाइन करनी है, आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। बोलो। सेल्यूलर लेवल पर, वेरी गुड हर्षदीप, है ना। तो हम बोलते हैं कि भाई जो सेल है, ठीक है, सेल जहां पर सेल का ही बना हुआ ऑर्गेनिज्म है, ध्यान से सुनो, जो ऑर्गन सिस्टम बोल रहे हो गलत बोल रहे हो। मैंने क्या बोला, जहां पर सिर्फ सेल का बना हुआ ऑर्गेनिज्म है, वहां क्या सेल को ये पता है कि उसको एक ही स्पेसिफिक फंक्शन करना है, या वो सेल सारे फंक्शन कर रहा होगा? भाई उसका कोई ऑप्शन ही नहीं है, कोई डिवीजन ऑफ लेबर हो ही नहीं सकता, है ना। तो वो सारे काम कर रहा होगा, इसीलिए यहाँ पर आपको मिनिमम डिवीजन ऑफ लेबर मिलेगा। और अब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। वही अगर हम ऑर्गन सिस्टम वाला कोई ऑर्गेनिज्म उठा लें, जैसे कि हम मान लो, है ना, तो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम एक स्पेसिफिक काम कर रहा है, तो इसके अंदर जो सेल्स बैठे हैं वो भी उसी काम में लगे हुए हैं। तो इन सेल्स के पास मैक्सिमम डिवीजन ऑफ लेबर है, सबसे ज़्यादा डिवाइडेड काम ये हम ऑर्गेनिजम्स कर रहे हैं जिनके पास ऑर्गन सिस्टम है। तो maximum division of labour organ system level पर मिलता है। इतनी बात सबको समझ आई? हाँ, तो मिनिमम डिवीजन ऑफ लेबर और मैक्सिमम डिवीजन ऑफ लेबर पर क्वेश्चन आ सकता है, याद रखना, ठीक। अब आओ तीसरे की बात करते हैं। अब हम बात करेंगे symmetry की, है ना। तो एनिमल्स में आपको तीन तरीके की symmetry मिल सकती है, ये मैं बोलूँ तीन तरीके के एनिमल्स आपको मिल सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा मेरे साथ चार्ट बना लो एक, है ना। एक एनिमल ऐसा है जिसकी बॉडी में कोई symmetry नहीं है, ऐसे एनिमल को बोलेंगे एसिमेट्रिकल, ठीक। तो एसिमेट्रिकल का यहाँ मतलब क्या है और बॉडी की symmetry का मतलब क्या है? हर बॉडी का एक सेंट्रल एक्सिस होता है, है ना, जो बॉडी के सेंटर से पास कर रहा है, ठीक। अब आप किसी भी एनिमल को उस सेंट्रल एक्सिस से किसी प्लेन से काट दीजिए, जैसे कि वर्टिकल प्लेन से कट कर सकते हो, हॉरिजॉन्टल प्लेन से कट कर सकते हो, डायगोनल प्लेन से कट कर सकते हो, है ना। अब डायगोनल ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है। तो जैसे हम अगर हमारी ही बात करें, है ना, तो हमारी बॉडी में symmetry कैसी है, हम सेंट्रल एक्सिस से ऐसे भी कट कर सकते हैं, फिर थोरैक्स एब्डोमेन के पास से भी कट कर सकते हैं और ऐसे डायगोनल भी कट कर सकते हैं। किस एक्सिस पर आपको हमारी बॉडी में दो आइडेंटिकल हाफ मिल रहे हैं? क्या मैं ऐसे कट कर रही हूँ बॉडी, है ना, नीचे एब्डोमेन से, तो हमें दो सिमिलर हाफ मिलेंगे? बताना जरा, यस और नो। हाँ, ऐसे कट कर रही हो तो ऐसे, क्या हमें दो सिमिलर हाफ मिल सकते हैं?
यस और नो? ऐसे कट कर रही हूं तो बोलो, नहीं मिल सकते, है ना। अगर मैं सोचा ऐसे डायगोनल कट कर दूं, यहां से ऐसे कट कर दूं तो सर तो पूरा ऊपर चला गया और बाकी पार्ट तो नीचे चला गया, है ना, तो भी नहीं मिल सकता। लेकिन अगर हमारी बॉडी को हम सेंट्रल एक्सिस से वर्टिकली कट कर दें ऐसे, तो क्या हमें दो सिमिलर हाफ मिलेंगे? और यहाँ हम सिमिलर हाफ बाहर से देख रहे हैं भाई, अंदर से ये नहीं सोचना इधर स्टमक है इधर लिवर है तो चेंज हो गया है ना, हम एक्सटर्नली देख रहे हैं। तो अगर हमारी बॉडी को हम ऐसे वर्टिकली कट कर दें सीधे, है ना, तो आपको दो सिमिलर हाफ मिलेंगे। यानी कि हमारे केस में क्या हो रहा है, किसी एक प्लेन से आप सेंट्रल एक्सिस से कट करें तो बॉडी दो इक्वल हाफ में कट हो रही है, ठीक है। ऐसी symmetry को हम बोलते हैं बाइलेटरल symmetry, जो आगे भी पढ़ेंगे, ठीक। अब दूसरी symmetry है जिसको हम बोलते हैं रेडियल symmetry, वो भी पढ़ेंगे। तीसरी है एसिमेट्रिकल, जहां पर किसी भी प्लेन से कट कर दो सेंट्रल एक्सिस से, आपको कभी भी दो सिमिलर या दो इक्वल हाफ नहीं मिलने वाले हैं, बिल्कुल नहीं मिलने वाले हैं, है ना। तो एसिमेट्रिकल के लिए बोल रही हूँ, लिख लो। मैं बोलूं any plane that passes through the central axis, कोई भी प्लेन जो सेंट्रल एक्सिस से पास कर रहा है, does not divide the body, है ना, does not divide the body in two identical halves। तो मैंने क्या लिखा, आप सेंट्रल एक्सिस से किसी भी प्लेन से बॉडी को डिवाइड कर रहे हैं, आपको बॉडी में दो आइडेंटिकल हाफ्स नहीं मिल रहे हैं, तो ये एसिमेट्रिक बॉडी है। जैसे कि मैं ऐसी बॉडी बना दूं, सोचो ऐसा एक एनिमल है, ये एक स्पॉन्ज है, है ना। अब इसको चाहे आप ऐसे कट कर लो, चाहे आप बॉडी को ऐसे कट कर लो, या आप उसको ऐसे डायगनली किसी भी साइड से कट कर लो, आपको कभी भी, कभी भी दो सिमेट्रिकल हाफ या आइडेंटिकल हाफ नहीं मिलेंगे। इसका एग्जाम्पल है पोरीफेरा, है ना। तो पोरीफेरा पूरे फाइलम में जो आपको एनिमल्स मिलेंगे वो एसिमेट्रिकल होते हैं, ठीक। अब आओ बात करते हैं ज़रा रेडियल की। तो रेडियल में हम बोलते हैं आपको ऐसा एनिमल मिलेगा जिसको आप सेंट्रल एक्सिस से किसी प्लेन से डिवाइड कर दो, है ना, चाहे आप ऐसे सीधा कट कर दो वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, या फिर जो है ऐसे डायगोनल, है ना, किसी भी प्लेन से कट कर दो, आपको हमेशा दो आइडेंटिकल हाफ मिल जाएंगे बॉडी के। तो हम फिर से बोल रही हूँ, एक्सटर्नल बॉडी की बात कर रहे हैं और बॉडी एनिमल की किस तरीके से आप डिवाइड कर सकते हैं, है ना।
वर्टिकल डिवाइड कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल कर सकते हैं, डायगोनल कर सकते हैं। फिर कहाँ से डिवाइड कर रहे हैं? बॉडी का सेंट्रल एक्सिस से, है ना। तो अब रेडियल में किसी भी प्लेन में डिवाइड करो, किसी भी प्लेन में डिवाइड करो, आपको हमेशा दो आइडेंटिकल हाफ मिलेंगे। तो यहां मैं बोलूंगी any plane that passes through the central axis divides the body into two identical halves, है ना। अब यहां पर हर केस में दो आइडेंटिकल हाफ में डिवाइड हो रही है बॉडी। क्या इतनी बात सबको समझ आई? बोलो, ये बात सबको समझ आई? तो आपको अगेन जो फाइलम है सीलेंट्रेटा और दूसरा है टीनोफोरा, है ना, ये दो मिलेगा रेडियल में। और तीसरा एग्जाम्पल जो मैं बोल रही हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इकाइनोडर्मेटा में एडल्ट्स जो होंगे, जो एडल्ट हैं, ठीक है, उनकी बॉडी रेडियल symmetry वाली होती है। ये ना क्वेश्चन आ चुका है नीट में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ आई बात? हाँ, तो तनुजा अगेन इकाइनोडर्मेटा में सब नहीं, सिर्फ एडल्ट, सिर्फ और सिर्फ एडल्ट। इतनी बात समझ आई और सबने लिख लिया ये? एक बार बताओ फटाफट कमेंट में। निकू सेज, यहाँ मजाक करने आए हो तो अभी चले जाओ यहाँ से, अभी चले जाओ, पढ़ने आए हो तो पढ़ लो बैठकर। मेरी क्लास में मेरे को किसी भी तरीके का न्यूसेंस नहीं पसंद है। मैं उन्हीं बच्चों को पढ़ाना पसंद करती हूँ जो बहुत सिंसियर और एक्चुअली डॉक्टर बनना चाहते हैं और नीट का एग्जाम क्लियर करना चाहते हैं। समझ में आया? तो शैलेश, या तो मोनिका से बात कर लो, है ना, और या तो पढ़ लो, और अगर बात करना है मोनिका से तो कहीं और जाकर कर लो। हर्षदीप, मेरे नोट्स के लिए आप या तो व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हैं, मैं लास्ट में क्लास के बता दूंगी, है ना, या फिर मैं तो बेटर मानती हूँ कि आप खुद से नोट्स मेरे साथ बनाइए, इसलिए तो धीरे धीरे पढ़ा रही हूँ, कोई जल्दी जल्दी तो नहीं पढ़ा रही हूँ। समझ आई इतनी बात? लो भाई, हाँ, इतना लिख लिया सबने। तो आओ तीसरे की बात करते हैं। अब बाईलेटरल है ना, बाईलेटरल वही है जो अभी आपको बताया था। तो बाईलेटरल में है ना बहुत ही सिंपल सी चीज़ होगी, जैसे मैंने हमारी बॉडी में बताया कि आप सेंट्रल एक्सिस से किसी एक प्लेन में ही दो आइडेंटिकल हाफ में बॉडी को डिवाइड कर सकते हो। जैसे मैं फिर से आपको बनाकर बता रही हूँ, मान लो थोड़ा रोबोट जैसा बना रही हूँ, है ना, कि आपको विजुअलाइज करने में आसानी हो। ये एक बंदा है, है ना, ये एक बंदा है। अब इसकी बॉडी को मेरे को सेंट्रल एक्सिस से डिवाइड करना है, तो मान लो ये सेंट्रल एक्सिस है, है ना। अब इसकी बॉडी को सेंट्रल एक्सिस से, ठीक, सेंट्रल एक्सिस से या तो मैं ऐसे डिवाइड कर लूँ, ठीक, या तो मैं ऐसे डिवाइड कर लूँ, है ना, और या फिर मैं ऐसे डिवाइड कर लूँ। अब डायगोनल कर रही हूँ तो ऐसे कर सकती हूँ, है ना। तो जो सीधी लाइन ऊपर से नीचे आ रही है इसको हम बोलते हैं वर्टिकल प्लेन में आप डिवाइड कर रहे हैं। ये जो है इसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल प्लेन है, और ये दोनों डायगोनल है, ये भी डायगोनल है और ये भी डायगोनल है। तो बोलो यहां पर इस आदमी की बॉडी किस प्लेन से मैं डिवाइड कर रही हूं तो मुझे दो आइडेंटिकल हाफ मिल रहे हैं, यानी बॉडी दो हाफ में हो गई और आपको सेम सेम जैसे हाफ मिल रहे हैं। बोलो हॉरिजॉन्टल से, वर्टिकल से या डायगोनल से, बताओ। बोलो, दिख रहा है सबको, अब समझ आ रहा है? तो सोचो अगर मैंने ऐसे डिवाइड करी ना बॉडी, है ना, तो मुझे दो आइडेंटिकल हाफ मिल रहे हैं। इधर वाला जो बॉडी है और इधर वाला जो बॉडी है वो बाहर से सिमिलर है, है ना, वो बाहर से सिमिलर है। ऐसे डिवाइड किया तो सर ऊपर पैर नीचे हो ही नहीं सकता, बराबर बराबर आपको एक जैसा दिख रहा हो। डायगोनल डिवाइड किया तो अगर ऊपर वाले में सर चला गया, नीचे तो नहीं गया, है ना। तो समझ आ गई इतनी बात? हाँ समझ आई इतनी बात। इसी को हम बाईलेटरल symmetry बोल रहे हैं। अब I hope आपने ये बना लिया हो, क्योंकि ऐसे बना लोगे तो याद रहेगा, है ना। इसको लिखेंगे कैसे, सुनो। बॉडी can be divided, अब यहां मैं लिखूंगी body can be divided into two identical halves, है ना, two identical halves in only one plane passing through the central axis. तो यहां पर मैंने ये लिखवाया आपको कि, है ना, <clears throat> body divide हो रही है दो आइडेंटिकल हाफ में, है ना, दो आइडेंटिकल हाफ में, लेकिन सेंट्रल एक्सिस से पास करने वाले किसी एक ही प्लेन से, बाकी किसी प्लेन से दो आइडेंटिकल हाफ नहीं मिल रहे हैं। ये बात क्या सबको समझ आई?
समझ आई सबको बात अभी? भाई शैलेश, आप हर्षित को शांत रहने को बोल रहे हो, आप ध्यान से सुनो एक बार, है ना, कि हर्षित ने क्या लिखा है। हर्षित, मैं बिल्कुल आपको पहचान रही हूँ, बिल्कुल पहचान रही हूँ, बट हर्षित आपको तो पता है मैं कुछ पढ़ाती हूँ तो बीच में मैं किसी को जवाब नहीं देती। हर्षित ने मेरे साथ पढ़ाई करी है, है ना, और हर्षित आपको बता रहा है कि उसके 2022 में कितने मार्क्स आ रहे हैं। लिख लिया सबने? अब सुनो, यहाँ पर हम बात करेंगे किसकी, प्लैटी हेलमिंथ से लेकर, है ना, प्लैटी हेलमिंथ से लेकर कॉर्डेटा तक सभी में बाइलेटरल symmetry है। एक और ऐड कर लो साथ में, जो अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है। भाई 5 स्टार मार्क कर रहे हैं क्या? इकाइनोडर्मेटा का लार्वा, जो उसमें लार्वल स्टेज होगी ना, उसमें आपको मिलेगा बाइलेटरल symmetry, है ना, और उसके बाद जो आपको मिलेगा इसका एडल्ट, उसमें मिलेगी रेडियल symmetry. अब ये बहुत अलग चीज़ हो गई ना। ऐसे क्वेश्चंस तो पसंद है आपके एनटीओ को, ऐसे क्वेश्चंस तो ही तो डालता है वो। इतनी बात सबको समझ आए भाई? बिल्कुल होगा, 680 के ऊपर तो किसी का एम्स में होगा। समझ आई इतनी बात? हर्षित, आपके पास मेरा नंबर है, है ना, एक बार मुझे नंबर पर, फ़ोन नंबर पर मैसेज करो, ठीक है, फिर फ़ोन पर बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पर चलें, चलो भाई नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि कैसा बॉडी प्लान आपको एनिमल्स में देखने मिल सकता है और कैसी germ layer देखने मिल सकती है किसी भी एनिमल में, है ना। बॉडी प्लान कैसा हो सकता है और germ layer कैसी हो सकती है, ठीक। अब सुनना ध्यान से, पहले बात कर लेते हैं बॉडी प्लान की। तो भाई यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि उसकी बॉडी किस तरीके से बनी हुई है। जैसे कुछ एनिमल्स होते हैं जिनकी बॉडी में, है ना, जिनकी बॉडी में ऐसा एक ही ओपनिंग है, ऐसी बॉडी है, ऐसी बॉडी को हम बोलते हैं सैक जैसी बॉडी, है ना, तो इसको हम बोलते हैं ब्लाइंड सैक। तो यहाँ पर बॉडी का प्लान है ब्लाइंड सैक। ब्लाइंड सैक में आपको एक सिंगल ओपनिंग दिख रही है, है ना। तो कोई भी अगर चीज अंदर जा रही है तो इधर ही से जा रही है, और कोई चीज बाहर आ रही है तो इधर ही से आ रही है, है ना। अब यहाँ पर हम किस सिस्टम की बात करें, यहाँ पर हम बात करें एलिमेंट्री कनाल की, तो कई जगह पर आपको ओपनिंग जो है ना एलिमेंट्री कनाल में दो नहीं मिलती, एक ही ऐसे सैक जैसा ओपनिंग है। दूसरा बॉडी प्लान बोला जाता है tube within tube, tube within tube, है ना। अब ट्यूब विद इन ट्यूब सुन लो ध्यान से, ठीक। यहां पर मैं बोलूंगी दो ओपनिंग्स हैं, एक नहीं दो ओपनिंग है, है ना। और यहां पर इस तरीके का बॉडी है अंदर से ऐसा, ठीक। तो यहां पर कोई भी चीज इस तरफ से अंदर जा रही है तो इधर से बाहर आएगी, तो यहां दो ओपनिंग हो गई, याद रखना है। अब किसमें आपको ब्लाइंड सैक मिलेगा और कहां पर आपको ट्यूब विद इन ट्यूब मिलेगा, है ना। तो ध्यान से लिखो, पोरीफेरा जो कि हमारा पहला फाइलम है, वहां से लेकर, है ना, वहां से लेकर प्लैटीहेलमिंथ तक आपको ब्लाइंड सैक मिलेगा। और इसके बाद एस्कहेलमिंथ से लेकर कॉर्डेटा तक आपको ट्यूब विद इन ट्यूब मिलेगा। लिख लिया सबने? बोलो एक बार, लिख लिया सबने? बनाया ये भाई, ऐसी चीजें अगर मेरे साथ लिख लोगे तो कभी भूलोगे नहीं। डन डन, हाँ बता दो एक बार,
इसका एक वीडियो नहीं हुआ मैसेज, इसका एक वीडियो सर आज ही सोरे से मैंने उसको बोला कि अरे आप आज भी टीचर किससे कर रहे हो।
लिख लिया? अब आप बात करते हैं दूसरे की, है ना। तो दूसरा हमें पढ़ना है germ layer, ठीक। आओ जरा देखते हैं germ layer का मतलब क्या है। तो germ layer को ना हम एम्ब्रियोनिक लेयर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Embryonic layer. तो जब जाइगोट से एम्ब्रियो का डेवलपमेंट शुरू होता है, है ना, जाइगोट से एम्ब्रियो का डेवलपमेंट शुरू होता है, ठीक है, तो वहां पर कुछ लेयर्स फॉर्म होती हैं इनिशियली, ठीक।
इन्हीं लेयर्स को हम germ layer बोलते हैं। और बाद में जाकर इन्हीं germ layer से पूरी बॉडी में हर एक चीज़ का फॉर्मेशन हो सकता है। वो चाहे कोई भी ऑर्गन सिस्टम हो, हमेशा वो इन्हीं germ layer में से किसी में से बना होगा, है ना। तो कुछ एनिमल्स में आपको ये germ layer, ठीक है, germ layer दो मिलती हैं और कुछ में तीन मिलती हैं। तो हम बोलते हैं कि germ layer के हिसाब से दो तरीके के एनिमल्स हो सकते हैं, है ना। अगर दो लेयर मिल रही हैं तो बोलते हैं डिप्लोब्लास्टिक। क्या बोलते हैं? डिप्लोब्लास्टिक। और अगर तीन मिल रही है तो बोल देते हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक, ठीक है। अब आओ देखो डिप्लोब्लास्टिक का मतलब क्या है।
हाँ
जहां पर, है ना, ध्यान से देखना, एक बाहर की तरफ ये लेयर है,
हाँ, लखनऊ में ऐसा है कि मेरे पे एक बड़ा है
है ना, और अंदर
लखनऊ ऐसे है। चार पाँच।
यहां पर भी एक लेयर है। जो सबसे बाहर वाली लेयर है इसको मैं बोलूंगी एक्टोडर्म,
पर मैंने वो नंबर
जो अंदर वाली लेयर है इसको बोलूंगी एंडोडर्म।
मेरा नंबर लिस्ट में नहीं है।
अब डिप्लोब्लास्टिक में जो बीच में खाली स्पेस है ना एक्टोडर्म और एंडोडर्म में, यहां पर कोई सेल का फॉर्मेशन नहीं है, है ना, रैदर एक बिना सेल का ऐसे मास जैसा पड़ा हुआ है, है ना। इसको हम बोल देते हैं मीजोग्लिया।
उससे आप बात कर लेना।
इसको मैंने क्या बोला, ये एक अनडिवाइडेड, यानी कि डिवीजन नहीं हुआ तो सेल नहीं दिख रहा, मास है, ठीक है। ऐसा आपको मिल रहा है डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स में। ट्रिप्लोब्लास्टिक में जो मीजोग्लिया वाली लेयर है ना वो अच्छे से फॉर्म हो जाती है। तो अब ट्रिप्लोब्लास्टिक देखो जरा, अब इनमें बाहर एक लेयर है, कौन सी लेयर? एक्टोडर्म की लेयर। अंदर एक लेयर है,
ये किसको
ये है एंडोडर्म की लेयर। बीच में अब यहाँ पर है ना एक लेयर है, ये देखो ऐसे अब डिवाइड हो गया ये पूरा बीच का लेयर। इसमें एक लेयर नहीं है, बहुत सारी लेयर्स हैं ऐसे,
10 10 10 10 10।
समझ रहे हो, ये पूरा डिवाइड हो गया। अब मैं इस लेयर को मीजोडर्म बोल दूंगी, है ना। तो डिप्लोब्लास्टिक में दो लेयर्स होती हैं, कौन कौन सी लेयर है? एक्टोडर्म की लेयर है और एंडोडर्म की लेयर है, और दोनों के बीच में एक अनडिवाइडेड मास है जिसको बोल रहे हैं मीजोग्लिया।
नहीं, उसके
ट्रिप्लोब्लास्टिक में लेयर हो गई थ्री germ layers हैं, है ना। अब यहां पर क्या क्या है? एक्टोडर्म,
हाँ,
एंडोडर्म और बीच में एक लेयर हो गई मीजोडर्म की। इतनी बात सबको समझ आई? हाँ रिया, 2024 के लिए स्पेसिफिकली ये पढ़ा रही हूँ, पूरा 11th खत्म करूंगी इस साल तुम्हारा।
सॉलिड स्टेट
हाँ
उसको
समझ आई बात?
नीले के बाद
अब ये बताओ सबने लिख लिया तो आगे बढ़े, ये लिख लिया, चलो <clears throat> है ना। अब ध्यान से सुनो। तो भाई लेयर तो वहां बनेगी ना जहां पर टिश्यू लेवल है, है ना। तो अब पोरीफेरा को तो साइड कर देंगे, पोरीफेरा तो सेल का ही बना हुआ है, तो germ layer कहाँ से आएगी, है ना। तो पोरीफेरा तो काउंट ही नहीं करेंगे। अब हम काउंट करेंगे सीलेंटरेटा से। तो हम बोलते हैं कि सीलेंटरेटा और टीनोफोरा में आपको डिप्लोब्लास्टिक मिलेंगी। प्लैटीहेलमिंथ से लेकर कॉर्डेटा तक सभी में ट्रिप्लोब्लास्टिक मिलेगा। समझ आई बात? मैं फिर से बोलूंगी, स्टार्ट स्मार्ट, ध्यान से सुन लो मेरी बात जब मैं बोल रही हूँ। तो ये बैच, aagaz batch जो मैं चला रही हूँ यूट्यूब पर 2024 के लिए ही है। अब चलो नेक्स्ट बात करते हैं coelom की। coelom क्या है? बॉडी के अंदर की कैविटी। तो बॉडी कैविटी समझाने के लिए बहुत ही सिंपल सी चीज मैं आपको समझाऊंगी वापस से। यही हमारा बंदा है, ठीक है, ये हमारा बंदा है, है ना, खुश, अच्छा, ठीक है। अब क्या ये बंदे की बॉडी के अंदर खाली स्पेस है? क्या लगता है, है या नहीं है? क्या इस बंदे के बॉडी के अंदर खाली स्पेस है? हाँ है या नहीं है? बोलो। तो क्या आपने ऐसा ये हटाकर मैं ऐसा कर दूं, है ना, तो आपने ऊपर थोरेसिक कैविटी सुना है और नीचे एब्डोमिनल कैविटी सुना है? किस किस ने ये नाम सुना है?
हाँ, किस किसने ये नाम सुना है? तो जितने बच्चे नो बोल रहे हैं, अब बताओ क्या आपने थोरेसिक कैविटी और एब्डोमिनल कैविटी सुना है? हमारे अंदर बॉडी की होती है। हाँ, अगर होती है तो यही कैविटी की बात कर रहे हैं। इस कैविटी की वजह से हमारी बॉडी फ्लैट नहीं है, रादर क्या है, 3D में दिख रहे हैं, है ना। तो हमारी लेंथ भी है, हमारी विड्थ भी है और हमारी मोटाई भी एक, समझ रहे हो। तो ये जो कैविटीज़ मिल रही हैं ये आपको क्या सारे एनिमल्स में मिलेंगी? कोई ज़रूरी नहीं है, है ना। इसी कैविटी को हम coelom भी बोल रहे हैं। अभी अलग अलग तरीके से हो सकते हैं, मैंने तो ह्यूमन का दिखाया क्योंकि वो आपको याद रखना सबसे आसान है, है ना। तो हम बोलते हैं coelom या बॉडी कैविटी। हो सकता है कि किसी एनिमल में हो और हो सकता है ना भी हो, है ना। तो ये coelom तीन तरीके का होता है, ठीक। ध्यान से सुनो कौन कौन सा। एक ऐसा एनिमल जिसमें कोई कैविटी नहीं है, जो फ्लैट है बिल्कुल, एसीलोमेट, ठीक है। तो एसीलोमेट एनिमल में कोई कैविटी या coelom नहीं है, यानी कि उसकी बॉडी डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड है। डॉर्सल और वेंट्रल क्या है? मैं ऐसे बैठी हूँ, ये सामने का रीजन मेरा वेंट्रल रीजन और पीछे का रीजन डॉर्सल रीजन है ना। तो मैंने क्या बोला, यहाँ पर डॉर्सल और वेंट्रल रीजन चपटा है पूरा, तो फ्लैट बॉडी है, ठीक है। ऐसा एसीलोमेट आपको मिलेगा प्लैटी हेलमिंथ में।
Yes yes.
अब बोलोगे कि प्लैटी हेलमिंथ ही क्यों लिखा, उसके पहले के सारे कहाँ गए, है ना। तो उसके पहले के सारे उड़ गए क्योंकि ये जो coelom बनता है ये मीजोडर्म के लेयर में बनता है। तो जिनके पास अब मीजोडर्म था ही नहीं, है ना, उनमें तो बनेगा नहीं। तो आपको सीधा प्लैटी हेलमिंथ के पहले वाले सारे निकल गए। अब प्लैटी हेलमिंथ के आगे वाले में आपको जो है कैविटी मिलेगी, ये coelom मिलेगा। ये बात याद करो, याद रखोगे? बोलो सबको समझ आई जो मैंने बोला? हाय प्रद्युमन, स्पैम नहीं करो, पढ़ लो। स्पैम करोगे अभी हटा दूंगी। मैं फिर से आपको बोल रही हूँ एक चीज़, यहाँ पर मैं सिर्फ और सिर्फ बहुत ही सिंसियरली पढ़ाने आती हूँ। अगर आप मेरे एक घंटे का अच्छे से इस्तेमाल नहीं कर पाओगे, है ना, तो कोई फ़ायदा नहीं आपके पढ़ने का और आप एग्जाम नहीं क्लियर कर पाओगे, ठीक है। तो या तो आप टाइम पास करने आ रहे हो, जैसे कि प्रद्युमन आया है अभी और उसको मैंने हटा दिया इसीलिए, है ना, या तो आप वैसे आए हो या तो पढ़ने आए हो। अगर आप जो है पढ़ने आए हो, ठीक है, तो फिर पढ़ाई कर लो और ऐसे डिस्टर्ब नहीं करो। जिस टाइम पर मैं बोल रही हूँ ना, मेरे को डिस्टर्ब नहीं किया करो, उसके बाद क्वेश्चन पूछ लो, मैं खुद ही रुकूंगी। मैंने फिर से बोलूँगी क्या बोला।
मैंने बोला कि हम यहाँ पर coelom है या नहीं है वो शुरुआत ही प्लैटीहेलमिन्थ से करते हैं, तो उसके पहले के जो सारे फाइलम है वो इसमें आएंगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि जो एनिमल्स है ना, यानी कि पोरीफेरा वैसे ही नहीं आ रहा, सीलेंट्रेटा और टीनोफोरा में आपको मीजोडर्म की लेयर ही नहीं मिल रही है ना, तो मीजोडर्म की लेयर में ही ये कैविटी बनती है। तो जब मीजोडर्म की लेयर ही नहीं है तो कैविटी कहाँ से बनेगी? इसीलिए स्टार्ट ही प्लैटीहेलमिन्थ से हो रहा है, क्योंकि मीजोडर्म की लेयर बननी शुरू ही प्लैटीहेलमिन्थ से हो रही है, है ना। तो अब प्लैटीहेलमिन्थ फ्लैट होते हैं, बिल्कुल फ्लैट बॉडी के होते हैं, ठीक है, यहाँ पर कोई coelom या कैविटी नहीं है। फिर आपको कुछ में कैविटी ऐसे पाउचेज में स्कैटर्ड मिलती है, है ना, इसको बोलते हैं स्यूडोसीलोमेट, नकली सीलोमेट, ठीक। अब सुनो ध्यान से, है ना, तो स्यूडोसीलोमेट में आपको स्कैटर्ड पाउचेज मिलेंगे, ठीक है, कहां पर? In the mesodermal layer. अब आओ जरा बना कर दिखा देती हूं, ऐसा है कुछ हाल। तो अब ये है, इसमें बाहर बाहर एक्टोडर्म की लेयर है, इसमें अंदर एंडोडर्म की लेयर है, और अब जो बीच की पूरी लेयर है इसमें सेल्स भरे होंगे, तो इस बीच की लेयर में, थोड़ा बड़ा हो गया रुको, ऐसे आपको कैविटी मिल रही है, खाली जगह मिल रही है, फिर ऐसे खाली जगह मिल रही है और फिर ऐसे खाली जगह मिल रही है। अब इसका मतलब क्या है, बाकी पूरा ऐसे सेल से भरा हुआ है ये, है ना, बाकी ये पूरा ऐसे सेल से भरा हुआ है। आपको जो कैविटी है वो पाउच के अंदर अंदर मिल रही है, बाकी ऐसे सेल है पूरा, है ना, तो कंफ्यूज नहीं होना कि सेल नहीं है, ठीक। अब इसी को हम स्यूडोसीलोमेट बोल रहे हैं। एस्केलमिन्थ यहां पर आते हैं, इस ये सब ने लिख लिया। हाय निशान, यार मैंने ना 2023 के लिए अगर पूछ रहे हो, है ना, तो वो बैच शुरू किया है जो है लास्ट मंथ से, लास्ट जुलाई एंड से, ठीक है। और शौर्य बैच आप ज्वाइन कर सकते हो, मैं आपको हेल्प कर दूंगी जो क्लासेस खत्म हुई हैं उसमें भी, उसकी टेंशन नहीं लेना। अब आप बात करते हैं तीसरे की। तीसरे को हम बोलते हैं सीलोमेट। अरे रुको, ठीक है। अब सीलोमेट में देखो कैविटी कैसी है, यहाँ पर पूरा मीजोडर्म में कैविटी बनेगी, है ना। तो यहाँ पर अगेन ऐसा है, ये बाहर की लेयर, फिर अंदर ऐसी लेयर। अब बीच में जो पूरा मीजोडर्म की लेयर है, है ना, वो ऐसे डिवाइड होगी
तो बोला कि मैंने बोला मेरे को तो पैसा नहीं, उसका नहीं देगा।
और ऐसे होगी।
उसने क्लास का टाइमिंग टेस्ट नहीं
और ये जो साइड साइड में दिखा रही हूँ ना, यहाँ पर आपको थोड़े सेल मिल रहे हैं और इधर फिर थोड़े थोड़े मीजोडर्म वाले सेल्स मिल रहे हैं। बाकी बीच की पूरी स्पेस जो है खाली हो गई और यहाँ पर ऑर्गन्स फिट कर दिए जाते हैं। तो हमारा भी तो बहुत सारा ऑर्गन थोरेसिक और एब्डोमिनल कैविटी में। बात समझ आई सबको? हाँ, क्या ये बात समझ आई? इसको बोलते हैं सीलोमेट्स, है ना। तो अब वापस से आपके एस्केलमिन तक तो स्यूडोसीलोम चला गया, एनालिडा से लेकर कॉर्डेटा तक लिख रही हूँ यहाँ पर, है ना, एनालिडा से लेकर
We want to use
Chordata तक, समझ रहे हो, सारे के सारे जो है ट्रू coelom वाले हैं, यानी कि सीलोमेट्स हैं। लिख लिया सबने ये? आगे चलें, चले आगे, बोलो। <clears throat> तो बात करते हैं जरा सिक्स्थ पॉइंट की, जो कि है segmentation. segmentation के लिए क्वेश्चन पूछूंगी, कितने बच्चों ने चैट में लिखना तो अर्थवॉर्म देखा है? कितने बच्चों ने अर्थवॉर्म देखा है बताओ जरा। हाँ, देखा है अर्थवॉर्म? तो ऐसा अर्थवॉर्म होता है और अर्थवॉर्म में आपको स्टार्टिंग से एंड तक ऐसे लाइंस दिखती हैं बॉडी में, दिखती हैं नहीं दिखती हैं, है ना। अब सुनो, अब ये जो आपको डिविजन्स दिख रहे हैं, है ना, इसी को हम बोलते हैं segmentation. तो अर्थवॉर्म क्यों हम बोलते हैं segmentation के नाम पर? क्योंकि, है ना, क्योंकि सबसे अच्छी segmentation आपको उसी ग्रुप में मिलती है जहां पर पूरी बॉडी बाहर भी और अंदर भी एक के बाद एक, एक के बाद एक रिपीटेड सेगमेंट से बनी हुई है। बाहर भी जिस तरीके से सेगमेंट्स, अंदर भी पूरी उसी तरीके से सेगमेंटेड बॉडी है, है ना। लेकिन क्या सिर्फ और सिर्फ अर्थवॉर्म वाले फाइलम में ही आपको segmentation मिलेगा? segmentation का मतलब है body divided externally and internally into segments, है ना, ऐसा लिखते हैं। फिर ये भी लिख सकते हैं कि भाई और कुछ नहीं हो तो एटलीस्ट एक्सटर्नल और इंटरनल सेगमेंट्स जितने भी हैं वो रिलेटेड होने चाहिए, है ना। तो जिस तरीके से बाहर है एक्सटर्नल segmentation, तो मैं बोलूँगी external segmentation should be related to internal segmentation, ठीक है। तो अब एक्सटर्नल इंटरनल segmentation जो है आपस में मिलता जुलता होना चाहिए। फिर मैं बोलूं कि कुछ नहीं तो एटलीस्ट कुछ ऑर्गन्स का जो है रेपिटेशन हो जाए, रेपिटेशन ऑफ फ्यू ऑर्गन्स, तो भी बॉडी को सेगमेंटेड माना जाएगा। क्या इतनी बात सबने लिख ली? सुधांशु अगर क्लियर नहीं दिख रहा है तो आपको अपनी यूट्यूब की सेटिंग सही करनी चाहिए, ठीक है। अल्फेज मेरी आवाज़ पर ध्यान दो, एकदम ध्यान से मेरी आवाज़ सुनो। तनुजा, शाइजोसीलोम और एंट्रोसीलोम आपके अब सिलेबस का पार्ट नहीं है, है ना, तो नहीं कवर करेंगे इस बार, क्योंकि वो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पढ़ के कुछ नहीं मिलेगा। अब मैं बोलूँगी कि तीन ऐसे फाइलम हैं जहां पर आपको segmentation मिलता है। बताओ किस किस फाइलम में, फटाफट लिखो तो ज़रा चैट में एक बार, किस किस फाइलम में आपको जो है segmentation मिलेगा, बोलो किस किस फाइलम में मिलेगा? क्या सिर्फ एनालिडा में मिलेगा? क्या सिर्फ एनालिडा लिख दूं मैं? हाँ
नीचे तो नहीं था ये
बताती हूँ अभी चीकू, वो भी बताती हूँ। तो हम बोलते हैं कि एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, है ना, एनालिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, तीन ऐसे फाइलम है जहां आपको symmetry मिलेगी। तो सोचो ना कि अगर आपको हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन, बहुत सारे हम एनिमल से बोलते हैं, तो एनालिडा में तो भाई पूरा सेगमेंटेड है बॉडी, लेकिन हमारे में क्या हम बोलते हैं, ये हमारा थोरैक्स हेड है, फिर उसके बाद थोरैसिक कैविटी है, फिर एब्डोमिनल कैविटी है, उसके साथ हमारे हाथ पैर जुड़े हुए हैं, है ना। इसी तरीके से हम आर्थ्रोपोडा में बोलते हैं कि बॉडी डिवाइडेड होती है हेड, थोरैक्स, एब्डोमेन में। तो अगर ऐसा डिवीजन है, है ना, और अंदर बाहर सिमिलर है, थोरैसिक कैविटी में अलग चीज़ है, एब्डोमेन वाली कैविटी में अलग चीज़ है, हेड के अंदर कैविटी में अलग चीज़ है, है ना। अगर ऐसा डिवीजन है अंदर और बाहर, तो फिर इसको भी हम segmentation मानेंगे। या ऐसे सोचो कि अगर मेरे में प्रॉपर वर्टिब्रल कॉलम है, ठीक है, तो क्या वो कॉलम बार बार रिपीट हो रहा है? ये हो गया रेपिटेशन ऑफ वर्टिब्रल कॉलम, इसको भी हम segmentation मान लेंगे। तो इसके वजह से भी मैं बोल सकती हूँ कि कॉर्डेट्स में segmentation है बॉडी में। क्या बात समझ आई अब? चीकू, क्या थर्ड पॉइंट का मतलब समझ आया? बोलो, समझ आया सबको? हाँ, तो कल है ना हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तीन और चीज़ें रह गई देखना, डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है, notochord का मतलब क्या है, कॉर्डेट्स को हम notochord के बेसिस पर डिवाइड कर रहे हैं तो उसका मतलब क्या है, और फिर हम नॉन कॉर्डेट शुरू कर देंगे, यानी कि हम फाइलम पोरीफेरा से स्टार्ट कर देंगे। भाई कॉकरोच किसका एग्जाम्पल है? आर्थ्रोपॉड है एक, है ना, तो बिल्कुल होगा यहाँ पर, है ना। तो I hope आपको अभी तक जो भी मैंने बोला समझ आया। I hope आपने पहले के लेक्चर जितने भी चैप्टर्स हमने मिस किए हैं आपने अभी तक, है ना, वो आपने कवर किए हैं, नहीं किए हैं तो आप वीडियोस के साथ कवर कीजिए। आज अगर समझ आया पूरा तो सेशन को अभी लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को अभी अगर अभी तक नहीं किया है तो। और मैं यहाँ पर लिख रही हूँ कि फिजिक्स की क्लास डेली होती है 5 PM पर, बायो की क्लास डेली होती है 7 PM पर, और केमिस्ट्री की क्लास होती है 8 PM पर। आज केमिस्ट्री की क्लास नहीं है क्योंकि अंशु मैम की थोड़ी तबीयत खराब है। कल की टाइमिंग सेम रहेगी हर्षदीप, 7 PM पर डेली biology की क्लास होती है। तो आपको अपकमिंग सेशंस दिख रहे होंगे होम पेज पर, अभी जाकर रिमाइंडर सेट कर लो, बेल आइकन प्रेस कर दो, आपको खुद ही नोटिफिकेशन आएगा क्लास स्टार्ट होते ही, और आ जाना क्लास में। और मेरे साथ इसी तरीके से पूरा आप अगर सिर्फ 5 मंथ्स में कवर करना चाहते हो, पूरा पूरा सिलेबस आपका 5 मंथ्स में अगर आप neet 2023 के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो और टारगेट कर रहे हो 680 से 700 प्लस के बीच में मार्क्स, है ना, तो आप शौर्य बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। अभी भी टाइम है, आपको हम कवर करवा देंगे। बैच ज्वाइन करना है तो यहाँ पर मैं नंबर लिख रही हूँ, जिस नंबर पर व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर सकते हो, ठीक है। So I will see you tomorrow, till then take care everyone, bye bye, good night, bye everyone. Armaan, YouTube पर यार टाइम कम है, है ना, और डिस्ट्रैक्शन बहुत होता है, सिर्फ आपके लिए नहीं होता, हमारे लिए भी होता है, है ना। तो बहुत सारी चीज़ें रहती जाती हैं। जैसे अभी मैंने पूरा सोचा था कि ख़त्म कर दूंगी basis of classification, नहीं ख़त्म हो पाया। बट जो मैं शौर्य बैच में लिमिटेड स्टूडेंट्स के साथ क्लास लेती हूँ ना, वहाँ एक तो क्लास 2-2 घंटे की होती है और वहाँ पर ज़्यादा आसानी से ज़्यादा फोकस्ड इंसान पढ़ा पाता है, है ना, तो बहुत सारी चीज़ें एक साथ कवर हो जाती हैं, इसलिए आप शौर्य बैच ज्वाइन कर सकते हो।
ठीक है, तो बिल्कुल हिचकिचाओ नहीं, डिटेल्स लो सारे। और बिल्कुल अगर आपको लगता है कि मेरे को एक्चुअली टारगेट करना है, है ना, तो मैं जिन बच्चों को पढ़ा देती हूँ और जो बच्चे मेरे साथ हर दिन मेहनत करने को रेडी रहते हैं, कोई ऐसा बच्चा नहीं है मेरे साथ जो पढ़ा हो और वो biology में 330 के नीचे लेकर आया हो, अगर वो पूरा अपना 100% दे रहा है तो, है ना। तो ये याद रखना कि अगर आप वही करना चाहते हो तो ज़रूर ज्वाइन कर लो शौर्य बैच। उसकी क्लास अलग से जूम पर होती है साजिद, ठीक है। चलो, so I will see you tomorrow then, bye bye.